भाई बरसातों में पकोड़े खाना किसे पसंद नहीं है, सबको पसंद है। और पकोड़े हों अगर पनीर के, और वो भी लाजवाब इस तरह के बिल्कुल कुरकुरे, ये देखिए आप, बिल्कुल क्रिस्पी। अगर ऐसे पनीर के पकोड़े मिल जाए ना तो भाई क्या बात है, सोने पे सुहागा है। दोस्तों आज क्रिस्पी पनीर के पकोड़े बनाएंगे और ये पनीर के पकोड़े हमारे जयपुर में सरस पार्लर में मिलते थे। अगर किसी ने देखे हो या खाए हो तो उनको ज़रूर याद आएगा। तो मेरे चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल बटन को दबा दीजिए, ऑल बेल बटन के नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैं ले रहा हूँ पैकेट वाला पनीर। अगर आप नॉर्मल पनीर जो पानी में डूबा हुआ होता है वो लेना है तो उसका पहले पानी आप अच्छी तरह से निकाल दीजिए। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पनीर लिया पैकेट वाला। तो बस अब इसको काटना कैसा है, इसे लंबे लंबे पीसेस में ही काटेंगे, तभी पनीर का मज़ा भी आएगा और भैया पकौड़े सुंदर भी दिखने चाहिए और टेस्टी भी होनी चाहिए। तो बस इस तरह से मैंने लंबे काटे और उसके बाद दो पीस कर दिए। देखिए इस तरह से मैंने स्टिक के हिसाब से इसको काट लिया है। सारे पनीर को मैंने काट लिया है। इसमें डालते हैं एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, जी हाँ मैरिनेट करना है इसे। और इसमें डालते हैं वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे इसके अंदर। और इसके बाद इसके अंदर डालेंगे हम नमक एक टीस्पून, बाकी स्वाद के अनुसार। बहुत ही शानदार पकौड़े बनने वाले हैं दोस्तों, बना के देखिएगा, आप खुद बोलेंगे सिंह भाई मज़ा आ गया। तो बस इसे करते हैं मैरिनेट, अच्छी तरह कोटिंग कर देंगे, ज़्यादा जोर से मत दबा दीजिएगा वरना पनीर के टुकड़े टूट जाएंगे। तो बस इसको हल्के हाथों से मिलाना है कि सारे पनीर पे हमारा मसाला चिपक जाए। तो मसाला हमारा चिपक गया है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे ऊपर। नेक्स्ट स्टेप के अंदर एक मसाला हम और बनाएंगे। तो इसमें मैं ले रहा हूँ एक टीस्पून साबुत धनिया और इसमें ले रहा हूँ 10 से 12 काली मिर्च, साबुत काली मिर्च लेनी है हमें अंदर। और इसके बाद इसमें ले रहा हूँ एक टीस्पून जीरा, जी हाँ। और बस क्या करना है, इसका ये मसाला जो बनाएंगे ना, इसका फ्लेवर बहुत ही लाजवाब आएगा। इसे हमें कूटना है। कूटना कैसे है, बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है, इसे दरदरा रखना है, बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना है। ये देखिए आप इस तरह से। और इसके बाद जो फ्लेवर आएगा ना, इसका मुंह में अगर स्वाद आएगा ना, दांतों में लगना चाहिए बस ये। यहाँ पर मैंने लिए ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स में ये सारा मसाला हम मिक्स कर देंगे। ब्रेड क्रम्स आप आराम से ब्रेड को ना मिक्सी के अंदर मैश करके और तवे पे सेक ले, ब्रेड क्रम्स आपके तैयार हो जाएंगे। तो बस सारे मसाले को हम इसके अंदर मिक्स कर लेते हैं। ये जो ब्रेड क्रम्स में लगने के बाद जब मुंह में आएगा ना, बहुत ही लाजवाब फ्लेवर आता है इसका। तो बस अब क्या करना है, इसके बाद चलते हैं हम इसकी एक बैटर बनाते हैं जो कोटिंग करना है, क्योंकि हमें भाई बैटर भी तो बनाना है पनीर के ऊपर कोटिंग करने के लिए। तो चार टेबल स्पून इसके अंदर मैं ले रहा हूँ मैदा, जी हाँ चार टेबल स्पून मैदा ले रहा हूँ। दो टेबल स्पून मैं इसके अंदर ले रहा हूँ हमारा बेसन, जी हाँ बेसन आप कोई सा भी ले सकते हैं, पतला या मोटा कोई सा भी ले सकते हैं। एक टेबल स्पून ले रहा हूँ कॉर्नफ्लावर, इससे क्रंचीपन और क्रिस्पीनेस बहुत ज़्यादा आएगा। और इसमें ले रहा हूँ आधा टीस्पून अजवाइन। अजवाइन स्वाद भी बढ़ाएगी और पाचन क्रिया के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो बस इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका बनाएंगे बैटर। बैटर स्मूथ बनाना है, लम्स नहीं रहना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा दोस्तों। और मैंने आपको बताया ना कि पकोड़े हमारे जयपुर में सरस पार्लर में ही मिलते थे और अगर किसी ने खाए होंगे ना तो उनको फ्लेवर ज़रूर याद आ जाएगा। उसी तरह का फ्लेवर लेके आया हूँ आज मैं। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक बिल्कुल स्मूथ बैटर, जिसमें बिल्कुल गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए, लम्स नहीं रहने चाहिए।
बिल्कुल स्मूथ बैटर बनाना है और कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखाता हूँ, पतला नहीं करना है इसको ज़्यादा, बस ये कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए। ज़्यादा पतला कर लेंगे तो पनीर जब डालेंगे तो वो कोट नहीं होगा और मज़ा नहीं आएगा। फिर आप बोलोगे सिंह भाई आपने बताया नहीं, मैंने बताया था लेकिन आपने ध्यान दिया नहीं। तो बस ये देखिए पनीर के टुकड़े इसके अंदर डालते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए बैटर बिल्कुल इस पर इस तरह से कोट होना चाहिए, पतला होगा तो वो बिल्कुल इस पर रुकेगा नहीं और वो सारा का सारा मज़ा ख़राब हो जाएगा। तो इस तरह की कंसिस्टेंसी का बैटर आपको बनाना है। तो बस इसमें डालते हैं हम ब्रेड क्रम्स और ब्रेड क्रम्स के बाद इसको अच्छी तरह से कोटिंग कर लेते हैं। चारों तरफ से इसकी अच्छी कोटिंग करके सारे पीसेस को हम अच्छी तरह से इसी तरह से कोट कर लेंगे। तो बस ये देखिए दूसरा भी मैं आपको दिखा देता हूँ बैटर। आप ये देखिए बैटर चिपकना चाहिए पनीर के ऊपर, ये ध्यान रखिएगा। चाहे गाढ़ा थोड़ा सा आप कर सकते हैं, ज़्यादा पतला ना करें उसको। तो बस इसी तरह से सारे के सारे मैंने पीसेस पनीर के बिल्कुल कोट कर लिए। अब क्या करना है, दोबारा से हम एक बार इसके ऊपर कोट करेंगे इस तरह से ब्रेड क्रम्स को। और ब्रेड क्रम्स को कोट करने के बाद हाथ से थोड़ा सा हल्के हाथों से इस तरह से इसको दबाएंगे, इसकी शेप भी बन जाएगी और हमारा पूरा का पूरा जो है ना ब्रेड क्रम्स वो इसके ऊपर चिपक जाएगा। जो हम जब कढ़ाई में डालेंगे तो वो गिरेगा नहीं, तेल भी हमारा गंदा नहीं होगा। तो मैंने सारे के सारे हमारे पनीर इस तरह से बना लिए ब्रेड क्रम्स में लगा के, फेंट के, मतलब हल्के से हाथ से। तो चलिए अब बनाते हैं एक चटनी। चटनी बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पर 50 ग्राम धनिया, डंडी समेत ही लेना है, जो इसके डंठल होते हैं ना उसके समेत ही लेना है दोस्तों यहाँ पर। और इसमें मैं डाल रहा हूँ दो हरी मिर्ची। चटनी भी बिल्कुल स्पेशल बना रहे हैं हम लोग। और इसमें डाल रहा हूँ मैं चार से पाँच कलियाँ लहसुन की, छील के जो हम लहसुन डालते हैं वो, और एक इंच का अदरक का टुकड़ा। और इसमें डालेंगे हम 12 से 15 दाने मूंगफली के, सिकी हुई मूंगफली के, कच्ची मूंगफली नहीं डालनी है, ध्यान रखिएगा आप। सिकी हुई मूंगफली के हमने इसमें दाने डाले हैं। और इसमें अंदर हम डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून या हाफ टी स्पून, जैसा आपको तीखा पसंद हो। एक टीस्पून चाट मसाला या अमचूर पाउडर या नींबू आप डाल सकते हैं। आधा टीस्पून डाला है भुना हुआ जीरा पाउडर इसके अंदर, और वन फोर टी स्पून या आधा टी स्पून आप इसके अंदर डाल सकते हैं काला नमक। और बाकी आधा टीस्पून मैंने इसके अंदर डाला है नॉर्मल नमक, बाकी स्वाद के अनुसार। थोड़ा सा पानी डालेंगे, दो से तीन चम्मच इसके अंदर, बस इससे ज़्यादा हमें पानी नहीं डालना है। और इसका स्मूथ एक पेस्ट बन जाएगा जो हमारी चटनी बिल्कुल तैयार। तो ये चटनी हमारी बिल्कुल तैयार होगी। अब क्या करना है भैया, इतनी मेहनत कर ली है, पकौड़े फटाफट तल लेते हैं। यहाँ पर हम करेंगे डीप फ्राई। जी हाँ, मीडियम फ्लेम पे हमें तेल को गर्म करना है, हाई फ्लेम पे नहीं रखना है। मीडियम फ्लेम पे ही काम होगा सारा का सारा। तेल हमारा गर्म हुआ है मीडियम फ्लेम पे, और इसको हमारे जितने paneer ke pakode जो हमने बना के रखे थे ना वो सब डाल लेने, ज़्यादा नहीं डालने, उतने ही डालने जितनी कढ़ाई के अंदर आ जाए, भर भर के आप मत डाल दीजिएगा। बस इसको हम पकने देते हैं एक मिनट तक, मीडियम फ्लेम पे ही पकेंगे ये। जी हाँ, एक मिनट तक पहले इसको पकने देना है, तब तक उसको छेड़ना नहीं है। एक मिनट पकने के बाद फिर हम इसको हिलाएंगे। ये देखिए आप, कलर चेंज होना शुरू हुआ है ना। अगर पहले आप इसको हिला देंगे ना तो पनीर टूटने का डर रहेगा। तो बस एक मिनट तक उसको मीडियम फ्लेम पे पहले पकने दें, फिर हल्का सा इसको हिला दें।
और हिला के भाई पलटना है इसको थोड़ा सा कि भाई कलर दोनों चारों तरफ से आ जाए। तो बस ये पकेंगे तीन से चार मिनट, जी हाँ, इससे ज़्यादा नहीं पकेंगे ये। तीन से चार मिनट बाद की इसकी पोजीशन में दिखाता हूँ। देखिए गोल्डन ब्राउन कलर, कितना शानदार कलर आया है इसका। बस इसी तरह से हमको इसको पकाना है बस। तो ये देखिए आप कलर देख सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल ये हमारे paneer ke pakode बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। अब क्या करना है, बस इसे निकालते हैं हम प्लेट के अंदर। इसी तरह से हमें सारे पकोड़े हमें बनाने हैं, ये ध्यान रखिएगा। तो बस इसको हम प्लेट में निकालते हैं और डिश आउट करते हैं और खाने की करते हैं तैयारी। तो ये देखिए ये paneer ke pakode हमारे बिल्कुल शानदार वाले तैयार हो चुके हैं। आवाज़ मैं सुनाता हूँ कि क्रिस्पीनेस, क्रंचीनेस कैसा है इसका। ये देखिए ये मैंने 10 मिनट बाद इनको पकाने के बाद उठाए थे और आवाज़ आप देख लीजिए, ऊपर से इतने क्रिस्पी और अंदर से दिखाया तो आपको कितने सॉफ्ट हैं। देखिए आप बिल्कुल ये बना के ज़रूर ट्राई करिएगा दोस्तों, बरसातों के मौसम में बहुत ही शानदार लगने वाला है आपको। तो कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नई रेसिपी और नए वीडियो के साथ बहुत जल्दी हाजिर होता हूँ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।